हलो दोस्तों सुबा के पांच बच चुके हैं अभी अभी मैंने दफामिली मैन सीजन टू के नौ एपिसोड्स देख लिए हैं और मैंने कहा तुरंत आपसे बात करो बस लिप्सिक लगाई और आपसे बात करने आ गए तो यह एमिजॉन प्राइम पर आठ बजो रिलीज हो ग काफी हद तक वह से अचीव करते हुए नजराते हैं फर्स्ट एपिसोड में जहां पर वह नए गाड़ी खरीद लेते हैं नए फ्लैट के लिए अप्लाए कर देते हैं यही नहीं वह अपनी नौकरी बदल करके निया की नौकरी छोड़कर आईटी की नौकरी करते हैं जहा पर वो डेश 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 यापा कर रहे हैं कि उनको उनको एक ही काम आता है इंटेलिजेंस का अभी वह केस सॉल्फ करने में दिल्चस्पी रखते हैं अभी वहां के अपडेट लेते हैं उनका दिल वहीं पर लगा हुआ है कहानी शुरू होती है ल्टी टी और आयस आई के कुछ लोग मिल करके जुल्फिकार का जो एपिसोट था जो प्रोग्राम था जो इवेंट था जो उनका मिशन था वो जब एक बार नकाम कर दिया गया म के साथ वो किस तरह मोड लेता है उसमें ल्टी टी कैसे आती है यह बहुत एहम है देश के स से नाराज हैं कुछ लोग और उन्हें सबक सिखाना चाहते हैं ऐसा पधानमंद्री खुद कहती है और एक बड़ा मिशन प्लान के आता है शीकान तीवारी उस मिशन को इनरस्ट करने के लिए निकल पड़ता है उस मिशन की करता धरता इस बार सामन्था है ओ माई गॉड में जो अंटरगने स्टा जो में विलन है वो सामन्था जबर्दस में मुसा को मिस किया मगर राजी यानि सामन्था ने जबर्दस मताब उनको बहुत लंबा क्या नहीं दिया कि शूरू के एपिसोस में दिखती है फिर काफी सारे क्यारेक्टर आते हैं तो अगले सीजन में दिखाई पड़े हाला कि इस सस्पेंस है मैं नहीं बताऊंगी बहुत गजब का उन्होंने मनोज वाजपई को जबरदस्त एक चरौती दी है हाला कि मैंने मुसा को जरूर कम किया मुसा को जरूर उसकी कमी महसूस की फिल्म सल्मान नाम के करदार की एंट्री से बताएं बात करें शूची की शूची अपने शूची की शादी को ले करके मामला पहुंच गया है कौनसलर के पास और वहां पर जाकर करके शूची अपने गिल्ट को वियुत करना चाहती है कि वो अर्विन के हथ Curtis हो गयी ती वो बताना चाहती उसके आगे क्या होता है व ओनोज तिवारी के घर पर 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 अटेग के रुपे पहुँंचता है उनकी परिवार पर इसकी आँच आती है इतनी पूरी आँच आती है लेकिन उसके बाप ही साविक होता है कि मैंनोज वाचपई के मेंन रहոงगने पुनजाइश है मेरे नहीं करूंगे तो मनोज वाजपरी यानि श्रीकान तीवारी उनके घर के वह सदस दिखाता है हमत दिखाता है क्या होता है वह आपको पता चलेगा लेके सब्सक्राइब बहुत मुश्किल यसे मुझ जैसे हिंदी भाषी के रहे कि पूरा 50% वेब सीरीज है तमिल में है चु लेकिन इतना difficult Tamil language है तो हम नहीं समझ पाते हैं और आपको सब्सक्राइब से बहुत ध्यान देना पड़ता है सब्सक्राइब अब हिंदी इंडियन सीरी अपसीरी हमारे आहमें आदत नहीं है सब्सक्राइब देखने के लिए तो वह एक बड़ा टास्क है और उसके अलावा तो इस तरह के कुछ कमियां जरूर है परिवार को बहुत जादा दिखाए गया है और जो इस में दिखाए गया है मुझे थोड़ा कमजोर लगा पिछली बार से सीजन वन सीजन वन अपने आप में बहुत इंट्रेस्टिंग सीजन है अच्छा सीजन है लेकिन अगर सीजन बन से मैं तुलना करूं तो यह सीजन में थोड़ा कमजोर नजर आ रहा है क्योंकि एक कुछ तो चीज मिसिंग है हाला कि मनोज वाजपई और सामन्था का बहुत जदा आमना सामना है बहुत उनके सीन उस तरह से नहीं आ पाए लेकिन क्लाइमेक्स गजब का है क्लाइमेक् में एक चलम नाम का चलम नाम का करना करदार इंट्रूस किया गया है जो एक रटायर्ड इंट्रिजेंस रॉफिसर है इंट्रेस्टिंग इंट्रेस्टिंग करेक्टर है बहुत सलमान का मैंने जिकर के सलमान नाम का करदार नया है साजित का करदार ग्रो हुआ है बहुत यहीं हिंको इसमें मेल मिल से बाइब घ्र वी मिल गया है प्रदानमंतरी ने उनको यह भी कह दिया कि देश आपके किया कर सकता है और शीकांति वारी ने कहा कि लोन फ्री वह मिलेगा क्या टेक्स्री लोन मिलेगा घर लेने के लिए तो एक complete family man बनने की उनकी त्यारी लेकिन end में उनकी परिवार की कुछ जो एक वो चीज जहां परिवार उनकी इजट नहीं करता वो भी अचीव करते हुए शिकान तिवारी नजर आते हैं इस सीरीज के अंत में और आपके चेरे मु पास चले जाते हैं तो आपको अगर आप अलर्ट नहीं रहेंगे तो आपको आधी बाते नहीं समझ मेंगी बहराल मैं इस वेब सीरीज को पांच पिसे चार नमबर देना चाहूंगी साड़े-4 इसलिए नहीं कि family man number one जो था सीरीज वन था वो ज्यादा बहतर था लेकिन हां यहां पर मनोज वाजपरी effortlessly excellent नज़र आते हैं एक emotional अंगर जो उनका वहां नहीं नज़र आया था यहां पर दो तीन बार ऐसे परिस्तिय आती जहां वो बेहत emotional नज़र आते हैं तो यह वेब सीरीज आप जरूर जरूर जर